हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल है भाई? आज तीसरा दिन है Arithmetic Progression सीरीज़ का हिसाब है, जनरल टर्म होता है, सम ऑफ टर्म्स होते हैं, क्या ट्रिक होती हैं, कुछ मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस जो अक्सर तुम्हारे एग्जाम में पूछे जाएंगे। आज फटाफट से बिना टाइम वेस्ट करे उन क्वेश्चंस को देख। पहला क्वेश्चन लिख दिया है। पहले क्विक रिकैप दे देता हूँ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के, क्या क्या थे हमारे इस पर्टिकुलर topic में Arithmetic Progression में। फर्स्ट टर्म हमारा ए होता है, कॉमन डिफरेंस हमारा डी होता है। रिवीजन चल रहा है तो एक्सपेक्टेड ये है कि सारी चीज़ें तुम लोगों को पहले से पता होंगी। मैं सिर्फ एक क्विक रिकैप दे रहा हूँ। जनरल टर्म का फॉर्मूला हमारा क्या होता है, A N is equals to A plus N minus one D. ये हमारा जनरल टर्म होता है। इसमें हम ये कहते हैं कि वैसे तो आपको जो भी टर्म निकालना है ए डी और एन सब कुछ पता है, आप निकाल सकते हो। इन केस हम ये कहते हैं कि यार अगर मेरे को एन नहीं पता, मुझे एन, मुझे ए और डी नहीं पता, आ, मैं डायरेक्टली ये बोलना चाह रहा हूँ कि भाई सेवेंथ टर्म क्या होगा, तो सेवेंथ टर्म मतलब ए सेवन। डायरेक्टली तुम यहाँ पर सेवन पुट कर दो, seven minus one six, A plus six D. ये हमारा डायरेक्ट लिखने का तरीका होता है। ए और डी नहीं पता, अक्सर वर्ड प्रॉब्लम में इस तरह की चीज़ आती है। ए और डी हम लोग सॉल्व करके इक्वेशन के थ्रू सॉल्व करके निकालते हैं, लेकिन कोई भी टर्म तुम्हें दसवां टर्म चाहिए, तुम क्या लिखोगे, ए प्लस नाइन डी। सीधा सीधा क्या है, ट्रिक ये है कि एक कम कर दो, वो कहाँ से आ रहा है, यहाँ पर एन पुट कर देते हो तो टेन माइनस वन नाइन हो जाता है। तुम यहाँ पर, अ, सेवन पुट कर रहे थे, सेवन माइनस वन सिक्स हो गया। तो तुम्हें कोई सा भी टर्म निकालना है, ग्यारहवां टर्म निकालना है, तुम ए प्लस टेन डी लिख दो, एक कम कर दो उसमें, ये तुम्हारा जनरल टर्म का हिसाब हो जाता है। और बाकी फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस तुम लोगों को पता है क्या होता है, पहला टर्म और फिर कॉमन डिफरेंस किस तरह से गैपिंग चल रही होती है। यहाँ पर वो कह रहा है fourth term of an AP is three times the first, यानी जो चौथा टर्म है, चौथा टर्म क्या लिखा जाएगा भाई, ए प्लस फोर डी। मैं डायरेक्ट लिखवा रहा हूँ तो फोर्थ टर्म का मतलब A plus three D is three times the first, first term मतलब ए। पहली इक्वेशन ये बन गई, सॉल्व करेंगे, ए उधर चला जाएगा, क्या हो जाएगा, two A is equals to three D. ये तुम्हारी एक इक्वेशन आ गई। सेकंड इक्वेशन क्या कह रहा है, सेवेंथ टर्म, सेवेंथ टर्म का मतलब क्या हो गया भाई, ए प्लस सिक्स डी। देखो जब वापस से जब नवंबर attempt के लिए प्रॉपर class स्टार्ट करेंगे लाइव, तो अब बेसिक से स्टार्ट करूंगा, एक एक चीज़ बहुत डिटेल में बताऊंगा। अभी रिवीजन चल रही है तो रिवीजन उन्हीं लोगों की होती है जिनको पहले से चीज़ें पता हैं, और रिवीजन बैच फिर उसी हिसाब से सिर्फ जो है टू द पॉइंट क्वेश्चन की बात होती है, इसलिए बहुत माइनर डिटेल में नहीं जा रहा हूँ मैं। सेवेंथ टर्म मतलब ए प्लस सिक्स डी हो गया। Seventh term exceeds twice the third term, वो ज़्यादा है, किस चीज़ से ज़्यादा है, एक्सीड का मतलब ज़्यादा होता है, एक्सीड करता है किस चीज़ से, ट्वाइस द थर्ड टर्म।
बाई वन। ये जो सातवां टर्म है ये, ये किससे, ट्वाइस द थर्ड टर्म, यानी तीसरा टर्म यानी ए प्लस टू डी, उसके डबल से कितना ज़्यादा है, माइनस कर दिया मैंने, एक्सीड का मतलब ज़्यादा है, कितना, एक ज़्यादा है। बात समझ में आ गई। इक्वेशन ये है, अब इसको बना लेंगे A plus six D minus solve कर लेते हैं, माइनस टू ए और minus four D is equals to one, six minus four two D और minus two plus one minus one is equals to one. ये चीज़ हो गई। अब तुम्हें सिर्फ सॉल्व करना है, टू डी ये इधर ले आओ, वो तुम्हारी मर्जी है, तुम जैसे सॉल्व करना चाह रहे हो, जो तरीका अपनाना चाह रहे हो वो तरीका अपना लो। तुम्हारे पास दो इक्वेशन आ गई हैं, तुम्हें इसको सॉल्व करना तो दैट्स इट, काम सिर्फ ये होता है। ये तुम्हें दो बनानी थी, तुमने फॉर्म बना ली, पहली इक्वेशन पकड़ी ये लिखा, दूसरी इक्वेशन पकड़ी ये लिखा, और तुम्हें सिर्फ सॉल्व करना है। तो जब मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया डायरेक्ट लिखने का तरीका, सातवां टर्म लिखना है ए प्लस सिक्स डी, चौथा टर्म लिखना है ए प्लस थ्री डी, एक कम कर दिया करो उसमें से। तो यहाँ से मैंने क्या करा, ए की वैल्यू निकाली टू डी माइनस वन और उठाकर इसमें मैं पुट कर दूंगा, ये, ये मैं उसको उठाकर three D is equals to two और ए की जगह मैं लिख रहा हूँ two D minus one, three D is equals to two two ज़ा फोर डी माइनस टू, ये इधर चला जाएगा वो उधर चला जाएगा, डी की वैल्यू आ गई टू, डी की वैल्यू टू आ गई, इसको उठाकर यहाँ पुट कर दो, ये यहाँ आ गया थ्री डी की value two is equals to two A, two से टू कट गया, ए की वैल्यू आ गई थ्री। ये इसने पूछा था, फर्स्ट टर्म बता दो, कॉमन डिफरेंस बता दो। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल की अगर बात करें, एमएथ टर्म बोल रहा है, भैया अपने पास जो जनरल टर्म का फॉर्मूला है वो है A N is equals to A plus N minus one D, जिसपे हम सारे खेल खेलते हैं। उन्होंने कहा सेवन्थ टर्म, मैंने एन की जगह सेवन पुट कर दिया, जिसकी वजह से सात माइनस एक यहाँ पर छः हो गया था, ए प्लस सिक्स डी। यहाँ से हमने डायरेक्ट ट्रिक भी सीख ली। दसवां टर्म बोला तो टेन माइनस वन, यहाँ पर टेन पुट कर दिया तो टेन माइनस वन नाइन हो गया। इस तरह से हमने डायरेक्ट सीखा। लेकिन अब वो ये नहीं कह रहा है, अब वो ये कह रहा है भाई एमएथ टर्म जो है वो वन बाई एन है। तो मैंने कहा एमएथ टर्म क्या हो जाएगा, ये एनएथ टर्म का फॉर्मूला है A plus N minus one D. M th का मतलब क्या, कि एन की जगह एम पुट कर दो, तो mth term A plus M minus one D, ये तुम्हारा वन अपॉन एन है, ये एक इक्वेशन हो गई। दूसरी यहाँ पर लिख दे रहा हूँ एनएथ टर्म जो कि A plus N minus one D होता है, ये तो हमारा हमें पहले से पता है, ये चीज़ वन अपॉन एम है। अब मुझे करना क्या है, बहुत ज़्यादा लंबा काम नहीं है, एक बार इसको सॉल्व कर लेता हूँ। ए प्लस डी को अंदर ले आ रहा हूँ, M D minus D is equals to one upon N, एक इक्वेशन ये हो गई। दूसरी वाली इक्वेशन वो जो है सॉल्व कर कर डायरेक्ट मैं इसके नीचे लिख दे रहा हूँ A plus N D minus D is equals to one upon M. ये वो मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है जो अक्सर तुम्हें एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। अब क्या करना होता है, ये जो इस तरह से एम एन पी क्यू इस तरह के टर्म्स होंगे, तुम्हें कुछ नहीं लेकर के सॉल्व करना है, सारी चीज़ें निपट जाएंगी, तुम्हारी वैल्यू धीरे धीरे आती जाएंगी। जो चीज़ दी थी पहली वो दी थी दूसरी, मैंने सिर्फ ब्रैकेट को अंदर मल्टीप्लाई कर लिया ताकि जब सब्ट्रैक्ट करूं तो पहले से मुझे ब्रैकेट खुले हुए मिले, वरना थोड़ी सी परेशानी हो जाती है। अब मुझे सब्ट्रैक्ट करना है, साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस ये माइनस ये प्लस ये माइनस, इससे ये गया, डी से डी गया, क्या बचा M D minus N D, M D minus N D is equals to one upon N minus one upon M. अब हमें इसे सॉल्व करना है, तो ये क्या हो जाएगा, M माइनस एन कॉमन ले लिया मैंने डी, और इस वाले बंदे का एलसीएम ले लिया जाएगा एम और एन का, तो ये हो जाएगा एम एन, तो एन से एन या एम बच गया, एम माइनस एन ये वाली चीज़ आ गई, तो M minus N, M minus N cut गया, डी की वैल्यू क्या आ गई वन अपॉन एम एन, ये मेरा डी आ गया वन अपॉन एम एन। अब मेरे पास दो इक्वेशन पड़ी हुई है भाई, ये वाली या ये वाली, तुम दोनों में से किसी भी इक्वेशन में, चाहे इस वाली इक्वेशन में पुट कर दो, चाहे दूसरी वाली जो वन अपॉन एम वाली है उसमें पुट कर दो, जैसे ही तुम डी की वैल्यू पुट करोगे वो भी तुम्हारा वन अपॉन एम एन ही आएगा। अम, यहाँ पुट कर देता हूँ, तो कोई भी इक्वेशन पकड़ लेते हैं, मैंने कहा यार ये वाली ले लेता हूँ, A plus M into D, ये वाली इक्वेशन ले रहा हूँ, ये जो आ, मैंने ब्रैकेट सॉल्व कर कर बड़ा कर रखा है। ए प्लस एम डी की वैल्यू ये और माइनस डी मतलब minus one upon M N is equals to one upon N. मैंने ये वाली चीज़ इसलिए ली कि ब्रैकेट में फिर एट द एंड मुझे मल्टीप्लाई करके सॉल्व करना पड़ेगा, ये वाली चीज़ ली। यहाँ पर अब मैं देख रहा हूँ कि भाई एक तो एम से एम गया, ये हो गया। अब तुम देखो one upon N minus one upon M N is equals to one upon N, इससे ये गया, ये वाली चीज़ माइनस की उठ के उधर चली जाएगी, ए की वैल्यू भी क्या आ गई one upon M N, A की वैल्यू भी आ गई, डी की वैल्यू भी आ गई। अब लास्ट अपना फाइनल हम आंसर की तरफ चल रहे हैं। उसने ये कहा है फाइंड एम एन एस टर्म, यानी जहां पर तुम एन वाला हिसाब था, जहां पर तुम टेन पुट करते थे, सेवन पुट करते थे, तुमने अब के बार एम भी पुट करा, एम एस का मतलब एम पुट कर दो, एन एस का मतलब एन पुट कर दो, एम एन एस का मतलब ये कि एम एन पुट कर दो, A M N is equals to A plus N की जगह ये पुट कर दो माइनस वन और डी। अब तुम्हें क्या करना है, वैल्यूज अपनी उठा उठा कर पुट करते जाओ। ये तुम्हारा ए की जगह हो जाएगा one upon M N plus M N minus one और वन अपॉन एम एन। जब तुम इसे सॉल्व करोगे सब कुछ कट कटा कर फाइनल आंसर तुम्हारा जो है वो वन आ जाएगा। तुम इसको अंदर ले जाकर मल्टीप्लाई करोगे M N into M N, मैं यहाँ पर डायरेक्ट कर दे रहा हूँ। जब अंदर आएगा ये, ये क्या हो जाएगा, डी यहाँ पर आएगा वन अपॉन एम एन और माइनस डी यानी वन अपॉन एम एन, तो प्लस का one upon M N minus का वन अपॉन एम एन, ये तो बिल्कुल ही कट के खत्म हो गया और ये वाली चीज़ कट गई, आंसर आ गया तुम्हारा वन। ये था। देखने में लेंदी लग रहा है इसलिए क्योंकि समझा समझा के करा है, लेकिन जब एग्जाम में होगा जब तुम्हें नज़र आएगा, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो आपको देखकर याद आ जाती हैं कि यार इस तरह की चीज़ मैंने करी, इतना टाइम लगता नहीं जितना भी देखकर लग रहा है। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अब ये सवाल है, इसको बताने से पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बता देता हूँ तुम्हें। अक्सर क्या होता है, जब भी हमारा एपी होता है तो हम कहते हैं भैया पहला टर्म ए है, अगला हो जाता है ए प्लस डी के, डी जुड़ता जाएगा, कॉमन डिफरेंस जुड़ता जाएगा, अगला टर्म हो जाएगा A plus two D, A plus three D, जिसको अगर आप अपने जनरल टर्म वाले फॉर्मूले से भी मैच कराना चाहो तो आप मैच करा सकते हो। ए, ये A plus D, A plus two D जो हम एक कम कर देते हैं। अभी चौथा टर्म है ए प्लस थ्री डी, एक कम कर दिया एन माइनस वन जो सीखा था हमने, ये पांचवा term A plus four D, यही होता है और यही हमारी एपी होती है, यही होता है और यही चलाते हैं। लेकिन आ, सिर्फ उन केसेस में जब वो स्पेशली तीन नंबर्स की बात कर रहा होगा, वो कहेगा तीन नंबर है एपी में है, उनका सम ये है, उनका प्रोडक्ट ये है, कुछ इस तरह के क्वेश्चन होंगे। अगर वो सिर्फ तीन टर्म्स की बात कर रहा है, these three terms are in AP and this this that that, तो फिर हम क्या करते हैं कि ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी ऐसे ले लेते हैं। हमने कहा भाई तुम जो आगे बढ़ा रहे हो A, A plus D, A plus two D, A plus three D, अरे पीछे भी तो आ सकते हो, उतने ही पीछे चलते रहो, A minus D, A minus two D, A minus three D, इस तरह से तुम जा सकते हो। तो तुम्हारे ये तीन टर्म्स तुम देखो एपी में ही तो है, इनका कॉमन डिफरेंस चेक कर लो। ये ए माइनस डी था, उतना ही मैं पीछे आ गया, उससे डी आगे चलूंगा यहाँ आ जाएगा, उससे और डी आगे चलूंगा यहाँ आ जाएगा, ये एपी हो गया। अब यही क्यों लिया, इनमें फायदा ये हो जाता है, अगर वो क्वेश्चन देगा वो कहेगा सम कर दो इनका, तो जब मैं इनका सम करूंगा तो डी से डी कट जाएगा, three A is equals to जो भी वैल्यू होगी और ए की वैल्यू डायरेक्ट आ जाएगी। ये तरीका होता है तीन टर्म्स के लिए। इसी तरह से चार टर्म की अगर बात करते हैं तो चार टर्म में A minus D, A plus D, A plus three D और ए माइनस, यहाँ पर दो दो टू डी का गैप लेकर के हम चलते हैं। हमें मतलब सिर्फ इस चीज़ से है कि भैया मेरा वो टर्म एपी में होना चाहिए और मेरा थोड़ा जुगाड़ बन जाए कि ऐड होके कट जाए, क्योंकि वो जो पिछले वाला जो मैंने लिखा था ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी, अगर चौथा टर्म तुम कह रहे हो तो मैं इधर बढ़ूंगा तब भी एक डी एक्स्ट्रा बच जाएगा, अगर मैं कहूँगा अच्छा नहीं इधर नहीं इधर की तरफ बढ़ जाओ तब भी वो ऐसा चीज़ बच जाएगी कि ऐड होने के बाद वो जीरो नहीं होगा। तो तीन टर्म्स के लिए ये है और चार टर्म्स के लिए ये है, ये तुम्हारी एक चीज़ है जो तुम्हें ध्यान रखनी होती है। तो चार टर्म के लिए तुम्हारा हमेशा ये हो जाएगा, यानी ये तुम्हारे चार टर्म्स होंगे। तो ये तुम्हारे चार टर्म होगा, ये, ये, ये और ये। अब इसने क्या बोला है, इसने कहा है thirty two is divided into four part, यानी चार वाला है, तो मैंने कहा ये ठीक है, विच आर इन एपी, कि चार हिस्सों में बांट दिया, यानी टोटल बत्तीस था वो चार हिस्सों में बांटा, मतलब उनको जोड़ोगे तो बत्तीस है, यानी वो ये कह रहा है कि इन सब का सम जो है वो कितना है थर्टी टू। तो जब तुम इन चारों बंदों को जोड़ोगे तो देखो थ्री डी से थ्री गया, डी से डी गया, कितना आ जाएगा four A is equal to thirty two और ए की वैल्यू एट। समझ आई क्या आसान होता है तरीका ये करने का, मतलब आपका डायरेक्ट वैल्यू आ जाती है ए की। इतना हो गया। आगे की कहानी क्या कह रहा है, and product of extreme to the product of means is seven is to fifteen. Extreme का मतलब किनारे वाले बंदे की, और ये इनका प्रोडक्ट जब तुम करोगे तो मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, A minus B A plus B का हिसाब बन रहा है, जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा A minus three D into A plus three D, ये कितना हो जाएगा A square minus nine D square, और अपॉन मीन्स मतलब बीच वाले, एक्सट्रीम मतलब किनारे वाले, मीन्स मतलब बीच वाले। तो जब तुम इनको मल्टीप्लाई करोगे डायरेक्ट फॉर्मूला लग रहा है A minus B A plus B, ये आ गया, और नीचे वालों को कर रहे हो A minus B A plus B, ये हो जाएगा A square minus D square. ये आपकी जो रेशो आ रही है ये उसने कितनी बोली है, सेवन इज टू फिफ्टीन आ रही है, ऐसा इसने बोला मैंने, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं, अभी मैं ए की वैल्यू पुट नहीं कर रहा हूँ, मैंने कहा पहले इनको सॉल्व कर लेते हैं वेरिएबल रख के ही। Fifteen into A square, fifteen A square minus fifteen nine हो जाएगा one thirty five is equals to seven A square minus seven D square. ये इधर चला गया, हो गया ये eight A square is equals to ये इधर की तरफ आ गया, हो जाएगा ये one twenty eight D square. अब ये इधर जाकर इसको डिवाइड कर देगा, A square is equals to eight मतलब एट, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट।
ठीक है भाई, अब ए की वैल्यू पुट कर दो। तो मैं अगर यहाँ पर ए की वैल्यू पुट करता हूँ, ए की वैल्यू कितनी है 8, यहाँ पुट कर दे रहा हूँ। ए की वैल्यू 8 है तो 8 इंटू एट अपॉन यहाँ से 16 उधर भेज दिया is equals to D square. Eight two ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट। डी स्क्वायर की वैल्यू 4 है तो डी कितना आ जाएगा प्लस माइनस टू। ध्यान रखना होता है, प्लस का भी 2 हो सकता है, माइनस का भी 2 हो सकता है, 2 का स्क्वायर भी 4, माइनस 2 का स्क्वायर भी 4, तो डी की वैल्यू 2 आ गई। अब तुमसे कहा गया था हाँ भैया कॉमन डिफरेंस बताओ, तुम बहुत तेजी में जाओगे, तुमने आंसर निकाला प्लस माइनस टू, ऑप्शन जो 4 दे रखे होंगे उसमें एक ऑप्शन जरूर होगा, तुम फौरन टिक मार दोगे, कह दोगे आंसर हो गया, और तुम्हारा आंसर गलत। क्यों? क्योंकि ये डी की वैल्यू आई है, जो तुमने 4 टर्म्स माने हैं वो तुम्हारा डी के हिसाब से नहीं चल रहे, वो तुम्हारा यहाँ इसके हिसाब से चल रहे हैं। These are your 4 terms. जो तुम्हारा उसने कॉमन डिफरेंस बोला है तो भैया टर्म्स तुम्हारे ये हैं, कॉमन डिफरेंस अब तुम्हारा डी नहीं है, तुम्हारा इन टर्म्स के हिसाब से, और अगर तुम इन टर्म्स के हिसाब से देखोगे तुम्हारा कॉमन डिफरेंस टू डी का आ रहा है। समझ आ रही है बात? तुम देखो फर्क कितने का है, टू डी का। यहाँ से टू डी आगे चलेंगे, यहाँ, यहाँ से डी में टू डी जोड़ेंगे तब यहाँ पहुंचेंगे थ्री डी पे। तो तुम्हारा कॉमन डिफरेंस डी नहीं है, बल्कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में टू डी कॉमन डिफरेंस है, यानी जो भी आंसर है उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो तो जो तुम्हारा कॉमन डिफरेंस आएगा, जो उसने पूछा है कॉमन डिफरेंस, वो आ जाएगा टू इंटू डी, मतलब प्लस माइनस फोर, ये आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगले सवाल पे चलते हैं। कोई भी डाउट हुआ करे, कोई दिक्कत हुआ करे, वो पूछ लिया करो। रिवीजन थोड़ा सा रिवीजन के हिसाब से होना चाहिए, इसलिए कोशिश थोड़ा सा जल्दी जल्दी कोशिश करता हूँ, वीडियो भी ज़्यादा लंबी ना बने, आ, कम टाइम में, चीज़ों को करने की कोशिश हो रही है। तो लाइव लाइव होती है, रिकॉर्डेड रिकॉर्डेड होती है, फिर भी कोई डाउट हो तो एक बार पूछ लिया करो। चलते हैं अगले सवाल पे। तो बढ़ चलें अगले सवाल की तरफ। यहाँ पर इन्होंने कहा है sum of first n terms of two AP, दो अलग अलग एपी हैं। तो मैंने कहा यार ऐसा करते हैं, एक के जो फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस को ए और डी जो मानते हैं, स्मॉल ए स्मॉल डी वो मान लूंगा, अगले वाले को कैपिटल ए कैपिटल डी मान लूंगा, ज़रूरत उसकी उतनी पड़ेगी भी नहीं, लिख लेते हैं, देख लेते हैं। तो उसने बोला है कि दोनों के जो एपी हैं, sum of first n terms of two AP, दो अलग अलग एपी हैं, दोनों के एन टर्म्स का सम निकालो, वो उस रेशियो में होंगे। मैंने कहा ठीक है लिख लेते हैं। सम का फॉर्मूला क्या होता है, N by two, two A plus N minus one D, ये पहले वाले का हो गया, और जो अगला वाला एपी है तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, N by two, two A, भाई कैपिटल रहेगा, कैपिटल रहेगा, क्यों कैपिटल रह रहा है, क्योंकि तुम्हारा वो दूसरा एपी है तो तुम ए नहीं लिख सकते, तो two A plus N minus one D. अब कहोगे एन तो एन लिख रहे हो, क्योंकि भैया उसने बोल दिया एन टर्म्स, टर्म्स वही हैं but first term common difference अलग अलग है। ये चीज़ हो गई। इसने बोला ये जो रेशियो है वो seven N plus two upon N plus four ये है, ठीक है, सही है। एन बाई टू से एन बाई टू कट गया, अब तुम्हारा मामला ये बचा, ये, ये और ये लिखा हुआ है। अब यहीं से तुम्हें खेल खेलना है, बस यहीं से तुम्हारा आंसर है, तुम्हें और कुछ करना नहीं है। इसने बोला find the ratio of fifth terms, क्या उनके फिफ्थ टर्म का रेशियो बताओ। मैंने कहा फिफ्थ टर्म, तो फिफ्थ टर्म तो ए प्लस फोर डी होता है, फिफ्थ टर्म क्या होता है ए प्लस फोर डी। मैंने कहा इसका मतलब ये ऐसे पूछ रहा है ए प्लस फोर डी और इसको नीचे चाहिए ए प्लस फोर डी, ये चीज़ पूछ रहा है वो। देखो यही पूछ रहा है ना वो, ए प्लस फोर डी और दूसरे वाले का फिफ्थ टर्म का रेशियो और दूसरे वाले का, सॉरी ये स्मॉल मैंने लिख दिया कैपिटल। तो ये पूछ रहा है, मैंने कहा ये चाहिए, सही है, सेट है, तो मैं यहाँ से देखने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने कहा यार यहीं से कुछ जुगाड़ बनेगा क्योंकि अपने पास और कुछ भी नहीं है, अपन के पास कुछ भी नहीं है उसके अलावा। ए प्लस फोर डी चाहिए, मैंने कहा यार ये तो इन्होंने टू लिख रखा है पहले से ही, इन्होंने पहले से ही टू लिख रखा है, अब इस टू को कैसे हटा दूँ, डिवाइड डिवाइड करने का हिसाब, फिर अगर मैं पूरे को टू से डिवाइड करता हूँ यहाँ पर अपॉन में, वो सब चक्कर में पड़ना नहीं चाह रहे। मैंने कहा ऐसा करो भाई कि ए प्लस फोर डी को ऐसा करो, इसको पूरे को टू से मल्टीप्लाई कर दो, फर्क तो पड़ने वाला नहीं है। हमने कहा यार अगर इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे बन जाएगा टू प्लस एट डी और two A plus eight D. मैंने कहा क्यों ना मैं ये वाली रेशो का जुगाड़ करवा दूं अगर, तो सेम बन जाएगा। उसने कहा हाँ हाँ बिल्कुल सेम है, देख लो, टू कॉमन निकाल लेना ए प्लस फोर डी और टू कॉमन निकाल लेना ए प्लस फोर डी, तो ये सेम है। ये मैं सिर्फ तुम्हें जस्टिफिकेशन के लिए दिखा रहा हूँ, कभी बंदे सोचे अरे ऐसे कैसे टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से मल्टीप्लाई करने पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तुम दोनों में से टू कॉमन निकाल लो, ये वही चीज़ तो है जो तुमसे पूछी थी, तुमसे पूछी थी ये एक्चुअली ये वही है, तो टू से मल्टीप्लाई करके कोई फर्क नहीं पड़ा। तो मैंने कहा A plus four D four D करके निकाल लो या two A plus eight D two A plus eight D निकाल दो। जब तुम्हें ये चीज़ समझ में आ गई, क्योंकि क्वेश्चन वैरायटी ला सकते हैं, वो अभी फिफ्थ टर्म की रेशियो बुलवा रहा है, हो सकता है वो सत्रहवें टर्म की रेशियो बोल दे, तो तुम्हें वहां से देखना पड़ेगा। सत्रहवां टर्म का मतलब हो जाएगा A plus sixteen D, for example वो सत्रहवां टर्म बोल देता सेवनटीन टर्म, तो ए प्लस सिक्सटीन डी हो जाता। तुम कहते हैं यार ए का जुगाड़ नहीं हो पाएगा क्योंकि यहाँ पर टू है। इस तरह के सवाल एग्जैक्टली यही चीज़ आती है, सिर्फ ये गिनतियां यहाँ पर ये चीज़ बदल दी जाएंगी रेशो और तुम्हारा टर्म बदल दिया जाएगा, चीज़ कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली सेम होगा। तुमसे जब भी जो भी चीज़ कही जाएगी तुम लिख लेना, फिर तुम कहना भाई नहीं यहाँ तो टू ए है यार, तो उसको हमेशा डबल कर देना। जब तुम यहाँ डबल कर दोगे तो ये हो जाएगा टू ए प्लस बत्तीस डी, टू ए प्लस बत्तीस डी, ये सीन हुआ करेगा जब भी वो जो भी बोलेगा उस हिसाब से वो तुम्हें जुगाड़ यहाँ पर लाना पड़ेगा। तो तुमने कहा खैर यहाँ पर उसने ए प्लस फोर डी पूछा था, बट मैंने कहा ना मैं two A plus eight D निकालूंगा। तो two A plus eight D मुझे यहाँ पर आठ चाहिए, आठ लाने के लिए मैंने कहा यार एन की जगह भाई नौ पुट कर दे, अगर नौ पुट कर दिया नौ में से एक गया आठ डी बन जाएगा जो तुम्हें चाहिए। बात समझ में आ रही है? अगर ये वाला क्वेश्चन होता तो तुम कहते ना ये नहीं, मुझे two A plus thirty two D चाहिए। तो थर्टी टू का मतलब यहाँ पर अगर थर्टी टू तुम्हें इस जगह पर चाहिए, मतलब एन की जगह क्या पुट करोगे थर्टी थ्री। अगर ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो इस जैसे जितने सवाल आएंगे ये मेरी गारंटी है तुम सारे क्वेश्चन बहुत आराम से कर पाओगे। तो मैं करा क्या, ये रेशियो निकाली, तैयार करा, फिर मैंने कहा जी पांचवा मतलब ए प्लस फोर डी वो नहीं निकाल सकते, डबल करो क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी टू पड़ा हुआ है, तो two A plus eight D, eight चाहिए, यहाँ पर एट लाने के लिए put N is equals to nine, तुम्हारा काम हो गया बस। तुम ये सब पुट करके लिखाने की ये सब रफ में काम चल रहा है अपना, एन की जगह पर नौ पुट कर देंगे, तुम्हारा काम हो जाएगा। तो तुम्हारा आंसर तो यहाँ से आएगा ना, ये तो सिर्फ वो आएगा कि हाँ जो मुझे चाहिए था वो मैं तैयार कर रहा हूँ। तो आंसर तुम्हें चाहिए सेवन, एन की जगह पर नाइन प्लस टू और नाइन प्लस फोर कितना हो जाएगा सेवन सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फाइव और यहाँ पर हो जाएगा थर्टीन, काट दोगे रेशियो आ जाएगी फाइव इस टू वन की, जो उसने पूछा था find the ratio of the fifth terms, five is to one की रेशियो हो गई। चलते हैं आज के आखिरी सवाल अरिथमेटिक मीन की तरफ।
तो भाई आज का आखिरी सवाल ये लिखा है, this thing is the A M. A M मतलब अरिथमेटिक मीन। अरिथमेटिक मीन क्या होता है? उसने बोला ये वाली जो चीज़ है, this thing is A M of A and B. Arithmetic mean है ए और बी का। अरिथमेटिक मीन मतलब वो उसके बीच में होता है, उसका एक ये हिसाब बैठ जाएगा। Arithmetic mean of A and B का मतलब A plus B by two. But उसने कहा नहीं वो ये चीज़ नहीं है, वो ये मतलब ये आपने निकाल लिया कि हाँ भाई अरिथमेटिक मीन का मतलब ये कि A plus B by two, but इन्होंने ऑलरेडी वैल्यू दे रखी है, इन्होंने कहा भाई ये है, ठीक है लिख लो इक्वल टू में डाल के, ये है, इन्होंने कह दिया ये है, this thing is arithmetic mean of A and B. तो ए एंड बी का अरिथमेटिक मीन मैंने कहा जी A plus B upon two होगा। बस इन्होंने कहा अब इसको सॉल्व कर दो, एन की वैल्यू निकाल के बता दो। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, टू उधर जाएगा, सिंपल मल्टीप्लीकेशन देखिए two A N plus one plus two B N plus one is equals to, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, पहले ए को पकड़ो, दोनों के पास ले जाओ, ए इसके पास जाएगा, हो जाएगा ए की power N plus one plus A इसके पास जाएगा ए और बी की पावर एन प्लस अब बी जाएगा तो बी ए एन, बी अकेला है और ए की पावर एन हो गई, प्लस अब बी यहाँ जाएगा तो बी की पावर एन प्लस वन। अब क्या करेंगे, इस वाले बंदे को इधर और इस वाले बंदे को इधर, क्यों इन दोनों को, क्योंकि पावर सेम है, एन प्लस वन यहाँ भी है और ये भी एन प्लस वन वाले हैं, तो टू ए की पावर एन प्लस वन में से जब एक बार ये माइनस होगा तो एक बच जाएगा, क्योंकि ये बिल्कुल उसी तरह से कि जैसे ये टू एक्स और यहाँ पर एक्स हो तो टू एक्स में से एक्स माइनस होता है तो एक्स बचता है, ये एग्जैक्टली वही चीज़ है, सेम चीज़ तो है। और ऐसी इसके में से होगा, ये टू बी में से एक बी जाएगा तो एक बचेगा, तो बी की power N plus one is equals to A B N plus B A N, इतना हो गया। अब मुझे ये लगा कि यार कैसे अब आगे कैसे सॉल्व करना है, किस तरह से करना होगा, तो मैंने कहा ऐसा करते हैं जो कंपेरेबल पावर्स होती हैं उनको एक साथ लेके आता हूँ। यहाँ पर ए की पावर एन प्लस वन है, ये तो बी है, इसको अलग ही कर दो, इससे तो कोई मतलब ही नहीं हो पाएगा। अब यहाँ मुझे एक ये भी ये दिख रहा है, एक ये भी ये दिख रहा है, तो मैंने कहा ऐसा करते हैं इसको ले आते हैं, क्योंकि लाइक कंपेरेबल पावर्स हैं, यहाँ पर एन प्लस वन है और कम से कम वहाँ पर एन टाइम्स तो है वो, तो इसको ले आते हैं। तो बी ए की पावर एन ये हो गया, इज इक्वल्स टू ऐसी मैं इसको, इसको पकड़कर माइनस का बंदा उधर भेज देता हूँ, ये उधर चला जाएगा, ये क्या हो जाएगा, सॉरी मैंने गलती से यहाँ माइनस लगा दिया, सॉरी मैंने गलती से यहाँ माइनस लगा दिया था, वो इधर आकर वो प्लस ही है, टू बी में से वो बी जाएगा, बी बचेगा प्लस, ये चीज़ थी। तो ये यहाँ से माइनस का प्लस का बंदा उठकर वहाँ जा रहा है, ये हो जाएगा माइनस बी एन की पावर प्लस वन, ये हो गया। कॉमन निकाल लेते हैं, मैंने कहा कॉमन ए की पावर एन कॉमन निकल सकता है, I am left with A, A की पावर एन यहाँ भी है, ए की पावर एन यहाँ भी है, ए की पावर एन प्लस वन था, एन प्लस वन, तो ए की पावर एन निकाल लिया, सिर्फ एक ए अकेला बच गया, माइनस यहाँ से बी निकल गया। ऐसे यहाँ से मैंने बी की पावर एन कॉमन निकाला तो ए बचा, और यहाँ से बी की पावर एन प्लस वन था, बी की पावर एन प्लस वन का मतलब क्या होता है, ये, ये होता है बी की पावर एन प्लस वन का मतलब, हम सीखा करते थे नाइन्थ class में, सेम बेस पावर ऐड हो जाती हैं, तो ये चीज़ तो है, बी की पावर एन बी की पावर वन, सेम बेस ही पावर ऐड हो गया, एन प्लस वन हो गया, तो मैंने ये चीज़ बाहर निकाल ली तो बी बच गया, बी की पावर वन, ये हो गया। अब ये सेम चीज़ है, कट गया।
ए माइनस बी से ए माइनस बी गया, क्या बचा, ए की power n is equals to B की पावर एन। मैंने कहा ऐसा कर भाई तू नीचे आ जा, ए की पावर एन अपॉन बी की power n is equals to one, ऐसे कर लेते हैं, इस चीज़ को ऐसे लिख लेते हैं, ए की पावर एन अपॉन बी की power n is equals to one, मैं ऐसे लिख लेता हूँ, यहाँ तो मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ। क्या हो गया, ए की पावर एन अपॉन बी की power n is equals to one कर लिया, क्योंकि ऊपर से मैंने नीचे भेज दिया डिवीजन में। अगर मैं प्लस का उधर ले जाकर माइनस में करता तब इज इक्वल्स टू जीरो होता, मैं ऊपर से ऐसे डिवाइड में ले गया, इज इक्वल्स टू वन, ये चीज़ हो गई। अब मैंने कहा यार ये ऐसा करते हैं, ए अपॉन बी की पावर एन, पूरे पे एन है, इस पे भी एन है, इस पे भी एन है, उन्हें कॉमन निकाल लो। और यहाँ पर किसी भी चीज़ की पावर जीरो, आई रिपीट, किसी भी चीज़ की पावर जीरो वन होती है। तो मैंने कहा जब किसी भी चीज़ की पावर जीरो होती है तो क्यों ना ए अपॉन बी ले लिया जाए। क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी वही है, तो मैंने सोचा कि सेम कर लेते हैं। तो ए अपॉन बी की पावर एन और यहाँ पर ए अपॉन बी की पावर जीरो। अब जब सेम बेस का मामला है तो जब मैंने कंपेयर किया, यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो, जो इन्होंने पूछी थी। तो कुछ क्वेश्चंस ये थे सीरीज़ के, कोशिश ये करी है वो क्वेश्चंस करवाऊँ जिससे तुम लोगों की अभी तुम्हारा July attempt है इसमें हेल्प हो जाए। तो करते रहो, बाकी प्रैक्टिस करते रहो, रिवीजन करते रहो। All the best for your exams. और जो भी तुम्हारे ग्रुप्स हों, जो फ्रेंड्स हों, उनके साथ शेयर कर दो। जब आपका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा तो नवंबर में प्रॉपर से एक एक चीज़ माइन्यूट डिटेल्स से लेकर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी सारी चीज़ें एक एक क्वेश्चन के साथ जब सॉल्व होंगी तो मज़ा असली वाला तभी आएगा। तो शेयर कर देंगे, लोग जुड़ जाएंगे, तो फिर live class करने भी मज़ा आएगा। बाकी मिलेंगे कल अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।